Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Surya Roshni limited की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है, जो कि आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे गाइस स्टैंडर्ड और कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। साथ में कंपनी की ओर से four rupees per equity share का एक डिविडेंड भी यहाँ पे फाइनल डिविडेंड रिकमेंड किया गया, जो कि एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स में। लैक्स में नंबर्स दिए गए। इनकम की बात करें 2152 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 2022 करोड़ था, मार्च 22 क्वार्टर में 2303 करोड़ का इनकम था। इनकम क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तेजी है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में फॉल देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस है 1937 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1899 करोड़ था, मार्च 22 क्वार्टर में 2192 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। यहाँ पे एक्सपेंसेस भी अगर देखिएगा तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज हुआ है, जिस तरह से कंपनी का इनकम इंक्रीज हुआ उसके अकॉर्डिंग एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा डिक्रीज होता हुआ नजर आया है, जिसके कारण कंपनी का प्रॉफिट में तेजी आया है। जो कि यहाँ पे प्रॉफिट अगर देखिएगा तो निकल के आया 155 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 89 करोड़ था, मार्च 22 क्वार्टर में 82 करोड़ का प्रॉफिट था। Quarter on quarter, year on year दोनों की प्रॉफिट्स में बहुत ही शानदार तेजी देखने को मिल रहा है। ईपीएस है 29.03 रुपीज़ का, पिछले क्वार्टर पिछले साल से यहाँ पे स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिला है। तो यहाँ पे गाइस कंपनी का जो रिजल्ट निकल के आया है बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट इस बार कंपनी ने पेश किया, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिल रहा है कंसोलिडेटेड में। अगर हम लोग यहाँ पे इसका सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो गाइस कंपनी जो है यहाँ पे steel pipe and strips, lighting and consumer durables, इन दोनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, जो कि देख सकते हैं यहाँ पे रेवेन्यू में ईयर ऑन ईयर में थोड़ा सा गिरावट आई है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तेजी देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग इसके स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें, नंबर लैक्स में दिए गए। इनकम की बात करें 2152 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 2022 करोड़ था, मार्च 22 क्वार्टर में 2303 करोड़ का इनकम था। इनकम क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तेजी है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में डाउनफॉल देखने को मिल रहा। एक्सपेंसेस 1937 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1899 करोड़ था, मार्च 22 क्वार्टर में 2191 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। यहाँ पे एक्सपेंसेस क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज किया, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस डिक्रीज हुआ, जिसके कारण कंपनी का प्रॉफिट्स में तेजी आई, जो कि प्रॉफिट है 155 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 89 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 82 करोड़ का प्रॉफिट था। Quarter on quarter, year on year दोनों की प्रॉफिट्स में तेजी देखने को मिल रहा है। ईपीएस है 29.02 रुपीज़ का, पिछले क्वार्टर पिछले साल से यहाँ पे तेजी देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल अगर देखा जाएगा तो कंपनी का जो रिजल्ट निकल के आया है, अगर देखिएगा तो यहाँ पे जो है सो ईयर ऑन ईयर में इनकम में गिरावट आई, लेकिन एक्सपेंसेस उससे भी ज़्यादा कम हो, जिसके कारण प्रॉफिट्स में तेजी आई है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो अच्छी रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.